देखिए, जो बांग्लादेश वर्सेस पाकिस्तान का मैच है, ये एक फाइनल से कम नहीं है। अब आप कहेंगे कैसे, क्योंकि लगभग जो दोनों टीम्स हैं वो इस वर्ल्ड कप से बाहर हो चुकी है। हालांकि पाकिस्तान को और भी थोड़े बहुत चांसेस है, ना के बराबर, लेकिन टेक्निकली पॉसिबल है। और वही अगर हम बांग्लादेश की बात करें तो अगर उनको चैंपियंस ट्रॉफी 2025 में शना है तो कल वाला जो मैच है वो उनको जीतना पड़ेगा और नंबर सात से पहले उनको फिनिश करना पड़ेगा, तब जाके वो चैंपियंस ट्रॉफी 2023 में शिरकत कर सकते हैं। अब ये जो कल का मैच है, इसमें हम देखेंगे कि इन दोनों टीम्स का रिकॉर्ड कैसा है ओडीआईज़ में, वर्ल्ड कप्स में कौन सा टीम है जिसने ज़्यादा मैच जीते हैं और ये मैच कहाँ खेला जाएगा, और बहुत सारी जो बातें हैं वो हम इस वीडियो में करने वाले हैं। पहले मेरी आपसे गुजारिश है, अगर अभी तक आपने हमारे इस पेज को फॉलो नहीं किया है आप ज़रूर फॉलो करिए। आपके लिए फॉलो करना बिल्कुल फ्री है, लेकिन हमारी इससे बहुत मदद होती है। तो चलिए, अगर इस मैच की बात करें तो ये कल जो मैच है एडन गार्डन कोलकाता में खेला जाएगा, पाकिस्तान वर्सेस बांग्लादेश। और दोनों जो टीम्स है, पहले अगर बांग्लादेश की बात करें, छः मुकाबले खेले हैं, सिर्फ एक मैच वो अभी तक जीत चुके हैं। और दूसरी तरफ से जो टीम पाकिस्तान है, उन्होंने पहले दो मुकाबले जीते थे, एक नीदरलैंड के साथ, फिर श्रीलंका को एक बहुत बड़ी हार थमा दी थी और उसके बाद लगातार वो चार मैच हारते हुए आ रहे हैं। और अब जो सेमीफाइनल्स तक की उम्मीदें हैं वो बिल्कुल कम हैं, लेकिन टेक्निकली पॉसिबल है। पहले उनको अपने तीनों मैच जीतने पड़ेंगे, उसके बाद न्यूजीलैंड को हारना पड़ेगा, ऑस्ट्रेलिया को हारना पड़ेगा, बहुत सारे इफ्स एंड बट्स हैं, लेकिन टेक्निकली पॉसिबल है। अब इन दोनों टीम्स का अगर हम रिकॉर्ड चेक करें तो अभी तक इन दोनों टीम्स ने ओडीआईज में अड़तीस मैच खेले हैं और अड़तीस बार आमने सामने आने के बाद टीम पाकिस्तान ने तैंतीस मैच जीते हैं और वही जो टीम बांग्लादेश है उन्होंने पाँच मैच जीते हैं। तो यहाँ पर टीम पाकिस्तान बांग्लादेश से काफ़ी आगे है। और वर्ल्ड कप्स की अगर हम बात करें तो अभी तक सिर्फ दो बार ये दोनों टीम सामने सामने आई है, जिसमें से टीम पाकिस्तान ने एक मैच जीता है और एक मैच बांग्लादेश ने जीता है। 1999 में बांग्लादेश ने पाकिस्तान को हराया था और 2019 के वर्ल्ड कप में पाकिस्तान ने बांग्लादेश को हराया था। और ये जो मैच है ये एडन गार्डन्स कोलकाता में खेला जाएगा और वहाँ पर अगर हम एवरेज स्कोर की बात करें तो लगभग 240 से 260 वहाँ पे एवरेज स्कोर है। हालांकि आपने देखा होगा जहाँ पर भी कोई एवरेज स्कोर होता है या जो भी कोई रिकॉर्ड होता है वो इस वर्ल्ड कप में हमने टूटता हुआ देखा है। तो अगर किसी भी टीम को कल मैच जीतना है, लगभग आपको 300 रन बनाने पड़ेंगे, तब जाके आप उस स्कोर को डिफेंड कर सकते हैं। और इस ग्राउंड की अगर हम बात करें तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा रन्स अगर किसी ने बनाए हैं इंडिविजुअल इनिंग्स में तो वो रोहित शर्मा है। यहाँ ही इसी ग्राउंड में उन्होंने दो सौ चौंसठ रन बनाए थे और श्रीलंका के खिलाफ, और उस मैच में शायद वही वाला मैच था वो जिसमें टीम इंडिया ने चार सौ चार रन बनाए थे और वही जो स्कोर है वो इस ग्राउंड में हाईएस्ट है।
तो अब यहाँ पर देखने वाली बात है कि किस माइंडसेट के साथ कल टीम पाकिस्तान आती है, किस माइंडसेट के साथ बांग्लादेश आती है, क्योंकि दोनों के लिए ये do or die का मैच है। टीम पाकिस्तान चाहेगी कि हाई नोट पे फिनिश करे और अगर थोड़े बहुत भी चांसेस फिर उनको मिल जाते हैं आगे सेमीफाइनल्स के लिए तो वो ज़ाया नहीं करना चाहेंगे और कल का मैच उनको जीतना ही पड़ेगा। साथ ही साथ जो बांग्लादेश है वो भी चाहेगी कि भाई अगर हमें चैम्पियंस ट्रॉफी जीतनी है या चैम्पियंस ट्रॉफी में हमें क्वालिफाई करना है, वर्ल्ड कप तो हाथ से गया, कहीं ऐसा ना हो गई इंग्लैंड की तरह आप भी फिर मुसीबत में आ जाए। तो दोनों टीम्स के लिए ये अपॉर्चुनिटी है कल। अब अगर Pakistan Playing 11 की बात करें तो कल आपको कुछ बदलाव देखने को ज़रूर मिलेंगे। Fakhar Zaman अगर हम देखेंगे तो साउथ अफ्रीका के साथ भी आ, पहले खबर आई थी कि वो बिल्कुल फिट है, लेकिन उसके बाद जो है थोड़ी बहुत उनको दिक्कतें हो रही थी। एक बार फिर से नीमे ताहम तीन चार दिन गुजर गए हैं और वो एक बार फिर से कल सिलेक्शन के लिए अवेलेबल हो सकते हैं। और देखने वाली बात है अगर वो कल इमाम हक को रिप्लेस कर सकते हैं, क्योंकि इमाम हक ने कोई भी ऐसी पारी नहीं खेली इस वर्ल्ड कप में। एक बार उन्होंने सत्तर रन बनाए हैं, बाकी किसी भी मैच में उन्होंने ज़्यादा रन नहीं बनाए हैं। और वही अगर हम देखेंगे मोहम्मद नवाज़ जो कि ऑल एज एन ऑलराउंडर खेल रहे हैं, अभी तक अस्सी अस्सी रन इस खिलाड़ी ने बनाए हैं और सिर्फ पाँच मैच में इसने तीन विकेट्स लिए हैं। जहां पर अगर बाकी स्पिनर्स की बात करें तो लगातार वो स्पिन से यहाँ पर बल्लेबाजों को परेशान करते हैं और जहाँ पर कल ये मैच एडन गार्डन्स में वहाँ पर ब्लैक सॉइल का पिच है, तो पहले बाउंस भी आपको देखने को मिलेगा और जब गेम धीरे धीरे आगे बढ़ेगा वहाँ पर फिर आपको स्पिनर्स के लिए भी काफ़ी ज़्यादा मदद देखने को मिलेगी। लेकिन उन स्पिनर्स के लिए जो फुल टास ना डाले, जो गेंद को टर्न करे, ऐसा नहीं कि उसामा, शादाब या नवाज़ की तरह आप फुल टास गेंद लगाए और फिर आप कहें कि भाई हमारे स्पिनर्स को मदद नहीं मिलती है। उन स्पिनर्स को मदद मिलती है जो स्पिन कर सकते हैं। एनीवेज, और उसके साथ साथ अगर हम देखेंगे दोनों टीम्स जो है वो अब इस वर्ल्ड कप से लगभग, जैसे मैंने पहले भी कहा कि बाहर हो चुके हैं, लेकिन दोनों को जो है अपॉर्चुनिटी है। एक को अपॉर्चुनिटी कि अपने सेमीफाइनल्स की जो उम्मीदें है वो बरकरार रखे और दूसरे टीम को ये उम्मीद है कि भाई हम चैंपियंस ट्रॉफी खेले और कल का मुकाबला जीते। तो आपको क्या लग रहा है कल के मुकाबले में कौन सा टीम होगा जो जीतने में कामयाबी हासिल करेगी? और जो प्लेइंग इलेवन में तीसरी जो बदलाव, जो तीसरा बदलाव है वो शादाब खान को लेके अभी आ रहा है, क्योंकि शादाब खान पिछले मैच में चोटिल हुए थे और इस तरह की खबर आ रही कि शायद अब जो सलमान अली आगा है, एक तो वो आपको बैटिंग का ऑप्शन भी प्रोवाइड कराते हैं और साथ ही साथ आपको वो चार पाँच छः ओवर वो करके भी देते हैं। तो यहाँ पर सलमान अली आगा की भी बात हो रही है और इफ्तिखार अहमद जो कि पाकिस्तान का बहुत बड़ा एसेट था बल्लेबाजी में, उनके भी कोई ज़्यादा रन्स नहीं आए हैं इस वर्ल्ड कप में, तो उनकी भी, भी बात जो है वो चल रही है। और हसन अली बिल्कुल रिकवर हो चुके हैं, लेकिन मोहम्मद वसीम जूनियर के साथ ही जाना चाहिए। पिछले मैच में उन्होंने अच्छी कारकर्दगी दिखाई थी, तो देखने वाली बात है कि किस तरह का प्लेइंग इलेवन रहेगा। अगर आपके पास कोई सजेशन है तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर दे सकते हैं। फिलहाल आप मुझे इजाज़त दीजिए, आप अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।